उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी ने पाँच लोकसभा सीटों पर अपने उम्मीदवार घोषित किए हैं। अल्मोड़ा से अजय टम्टा हैं जिनको उम्मीदवार बनाया है। दो बार से मौजूदा सांसद थे अल्मोड़ा से और तीसरी बार फिर से अमित शाह और नरेंद्र मोदी ने इन पर भरोसा जताया। बात करते हैं सर, दो बार से आप मौजूदा सांसद हैं अल्मोड़ा के और एक बार फिर से आप पर विश्वास जताया है पार्टी ने, तो क्या कहेंगे, कौन से ऐसे वो आपके काम रहे जिसको लेकर के पार्टी एक बार फिर से आप पर आश्वस्त है?
मैं भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व और हम सबके नेता, पूरे विश्व के नेता ऐसे नरेंद्र भाई मोदी जी, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय नड्डा जी, हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री जी, हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी, मैं सबका और देवतुल्य कार्यकर्ताओं का बहुत धन्यवाद देता हूँ कि जिन्होंने मुझे लोकसभा के चुनाव में कंटेस्ट में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से चौथी बार टिकट दिया है। और 2009 में मैं थोड़ी सी वोट से रह गया था, मगर 14 और 19 में हम लगातार बढ़त के साथ भारतीय जनता पार्टी अल्मोड़ा संसदीय क्षेत्र से विजय हुई है। मैं इसके लिए बहुत धन्यवाद देता हूँ। इस बार अल्मोड़ा संसदीय क्षेत्र के अंदर पिछले जो रिकॉर्ड बने हैं उन रिकॉर्ड के भी दुगने मतों से पाँच लाख से लगभग मुझे लगता है जिस प्रकार का आकलन लग रहा है, क्योंकि मेरे लोकसभा क्षेत्र की जनता जो बॉर्डर एरिया में निवास करती है, बॉर्डर एरिया में रहती है, जो वर्षों से बहुत सारी सुविधाओं को सोचते थे कि कभी आएगी भी नहीं आएगी। मेरा धारचूला और नेपाल का जो चाइना का बॉर्डर है, गुंजी है, कुट्टी है, वो कभी नहीं सोचते थे कि हमारे गांव तक भी रोड आएगी। माननीय प्रधानमंत्री जी ने उनको रोड भी दी और स्वयं उनके पास कोई देश के प्रधानमंत्री पहली बार गए, जोलिंगकोंग और कैलाश, आदि कैलाश और गुंजी, ओम पर्वत तक की हमारी सारी रोडें बन गई हैं। तो इसका परिणाम यह है कि हर वो व्यक्ति जिसको वर्षों से लोकतंत्र में विश्वास था और अपने मत का उपयोग करता था, ये सोचता था कभी मुझे बिजली मिलेगी, कभी मुझे पानी मेरे घर के आगे होगा, कभी ये नहीं सोचता था कि यार मेरे घर में शौचालय नहीं है, शौचालय मिलेगा, मेरे सर, सर में छत नहीं है, मुझे छत मिलेगा। ये सारी सुविधाएं अगर किसी ने दी तो वो नरेंद्र भाई मोदी जी ने दी है। और इसलिए ये 2024 का चुनाव अपने आप में ऐतिहासिक होने जा रहा है, क्योंकि किसी गरीब परिवार में होने वाले बीमार को भी आयुष्मान का लाभ अगर किसी के द्वारा मिला, उसको जीवन मिला, तो वो नरेंद्र भाई मोदी को मिला, मोदी जी ने दिया। इतनी बड़ी कोरोना की बीमारी आई, लोग जीवन के लिए समस्याओं से ग्रसित थे, कभी किसी का पता नहीं रहता था कि कब कौन कब तक रहेगा, उसको भी वैक्सीन देने का काम नरेंद्र भाई मोदी जी ने दिया। ऐसे काल में जिसके घर में खाने के लिए अनाज नहीं था, उसको भी अगर अनाज दिया तो हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने अपने परिवार की तरह इस देश की रक्षा की है, इस देश के हर गरीब को परिवार के सदस्य के रूप में काम किया है। और इसलिए प्रधानमंत्री जी के इस 24 के चुनाव में सारे लोग प्रधानमंत्री जी का मतदान करा करके अभिनंदन करना चाहते हैं। इसलिए
टम्टा जी, आपके सामने प्रदीप टम्टा है, दो बार आपसे वो पराजित हो चुके हैं, एक बार फिर से उनको कांग्रेस ने टिकट दिया है। क्या कहेंगे, कहा जा रहा था कि वहाँ पे टिकट का बदलाव होगा इस बार कांग्रेस में, एक बार फिर से उन पर विश्वास जताया है। कुछ लोगों का कहना है कि आपके प्रति वहाँ पर एंटी इनकम्पेंसी है, कुछ जगहों पर आप नहीं पहुँच पाए, कई लोगों की नाराज़गी भी है उसमें।
नहीं, मेरे ध्यान में तो नहीं आया, शायद आपके पास कोई विशेष सूत्र होंगे जिससे ऐसा ध्यान में आया होगा। और इस बार जो है पार्टी के उच्च नेतृत्व ने पूरा सर्वे किया, पार्टी लेवल में सर्वे किया, आम जनमानस में सर्वे किया और बहुत सोच समझ करके सारे निर्णय लिए हैं। कांग्रेस में क्या प्रत्याशी दिए हैं, कौन देना था, क्योंकि कांग्रेस पार्टी को मैं नहीं देखता हूँ, कांग्रेस पार्टी वाले ही देखते हैं। और इसलिए कांग्रेस के बारे में मुझे ज़्यादा कहना नहीं है, इतना ही कहना है कि कांग्रेस ने जो वर्षों वर्षों तक देश को ठगा था, अब लोगों के समझ में आने लगा है। जब नरेंद्र भाई मोदी जी ने उन सबको योजनाएँ दी हैं तो अब लोगों का एहसास हो गया कि कांग्रेस इतने वर्षों से जो काम नरेंद्र भाई मोदी जी कर रहे हैं ये नहीं कर पाए, तो इसका मतलब वो पैसा जो आता था, जो जनता की कम, गाड़ी कमाई का होता था, उसको कांग्रेस करती क्या थी। और आपको मालूम है कि कांग्रेस वास्तव में घोटाले ही करती थी। पिछले दस वर्षों में आपको कोई भी ऐसी शिकायत नहीं मिली होगी। इसलिए कांग्रेस के को लोग समझ चुके हैं और कांग्रेस को कोई अब मतदान देना नहीं चाहता।
अच्छा टम्टा जी, उत्तराखंड पहाड़ी राज्य है, यहाँ सड़कों की कनेक्टिविटी बहुत कम है। अभी भी कई ऐसे गांव हैं, अल्मोड़ा की बात करें तो आपके सल्ट में एक ऐसी कई ऐसे गांव थे, पिछले दिनों उसका वीडियो हमने देखा कि वहाँ सड़क नहीं पहुँच पाई है, या कहें कि जो रिमोट एरियाज़ हैं वहाँ पर अभी तक कनेक्टिविटी नहीं हो पा रही है, उसको लेकर के कई सवाल खड़े होते हैं।
देखिए, आप हैं मीडिया वाले और मैं हूँ ज़मीन में काम करने वाला, और मेरे देश के नेता नरेंद्र भाई मोदी जी भी ज़मीन में काम करने वाले हैं। इसलिए मेरा अंतिम गांव मेरे देश का, मेरे लोकसभा क्षेत्र का, वो कुट, कुट्टी है, गुंजी है, जॉलिंगकोंग है, और हमारे जितने भी दारमा वैली है, और ये सारे मुंशियारी के लास्ट गांव मिल्लम गांव है, उस गांव तक हमने सड़कें ही दी हैं। प्रधानमंत्री जी स्वयं भी सड़क देने के बाद उन गांवों तक जाने का काम भी अगर किसी ने किया है तो नरेंद्र भाई मोदी ने दिया है। आज मुझे लगता नहीं है कि सारी रोडें हमारी लगभग बन चुकी हैं। हम अगले पाँच साल के अंदर लगभग सभी सड़कों को डबल लेन कर देंगे। आपकी रामनगर रामनगर से रानीखेत को जाने वाली रोड को भी हम डबल लेन कर देंगे। यहाँ से हम आने वाले समय के अंदर रामनगर से चौखुटिया गैरसैंण के लिए भी हम ट्रेन का पटरी का पहला चरण का काम कर लेंगे। हम आने वाले समय के अंदर टनकपुर से लेकर बागेश्वर तक की रेल कनेक्टिविटी का जो सर्वे का काम पूरा हो गया, उस फेज को भी पूरा कर लेंगे। इसलिए हम रेल नेटवर्क की तरफ भी गए हैं। पहली बार मेरी लोकसभा क्षेत्र लोकसभा रेलवे से कनेक्ट हुआ। टनकपुर तक हमने बड़ी लाइन डाली है, भोजीपुरा, पीलीभीत, टनकपुर।
और उसमें हमने वंदे भारत की जो एडवांस ट्रेन है वो भी उसमें हमने चला दी है। तो मैं जो समझता हूँ कि हम रेल कनेक्टिविटी में नंबर एक है, हम एयर कनेक्टिविटी में नंबर एक आगे। आज हम पिथौरागढ़ से फ़्लाइट चला रहे हैं और देहरादून के लिए हमने फ़्लाइट चलाई है, थोड़े दिनों में हमारी दिल्ली की फ़्लाइट भी चलेगी। तो इसलिए मेरा संसदीय क्षेत्र अपने आप में एक इतिहास बन रहा है विकास कार्यों के क्षेत्र में।
सर, एक आखिरी सवाल है, कांग्रेस बड़े आरोप लगा रही है कि नरेंद्र मोदी के नाम पर और राम मंदिर के नाम पर वोट मांगे जा रहे हैं, लेकिन उत्तराखंड एक जो है ऐसा राज्य है जहां से फौज में हर घर से एक जवान जाता है, लेकिन अग्निवीर योजना का जिक्र कोई भी प्रत्याशी नहीं कर रहा है। इसको लेकर के काफ़ी आवाज़ उठा रहे हैं कांग्रेसी, कह रहे हैं अग्निवीर को क्यों नहीं आप प्रमोट करते जब अग्निवीर आप लेकर के आए हैं तो?
आपको अभी पता नहीं है, कांग्रेस के बहुत सारे लोग हमको ज्वाइन भी कर रहे हैं और कांग्रेस के जो बूथ में बैठने वाले लोग हैं वो भी नरेंद्र भाई मोदी जी को वोट देने वाले हैं। मैं आपको पूरे विश्वास के साथ कह रहा हूँ, क्योंकि वो वास्तव में ठगे गए, वो भी कांग्रेस का काम करते रहे। आज भी सत्रह योजनाओं में से आठ से नौ योजनाएं हर कांग्रेस का बूथ एजेंट भी ले रहा है और इसलिए जब बूथ एजेंट हमारी योजनाएं ले रहा है तो वो भी चाहता है कि मैं कांग्रेस पार्टी में रह करके ठगा गया हूँ, मोदी ने मुझे योजना दी है, कांग्रेस ने मुझे कभी कुछ नहीं दिया। किसी के घर में बिजली नहीं थी उसको बिजली दिया, पानी उसके हर के घर में लग गया है, तो ये उसको वैक्सीन का टीका लगा, उसको राशन मिल रहा है। तो इसलिए वो भी कांग्रेस को वोट देने वाला नहीं है, वो भी भारतीय जनता पार्टी को ही वोट देने वाला है। इसका रिजल्ट आपको जिस दिन रिजल्ट निकलेगा उस दिन आपको परिणाम मिल जाएगा।
हमारे साथ बात करने के लिए अल्मोड़ा से भाजपा के प्रत्याशी अजय टम्टा थे, जिनका साफ तौर पे कहना है कि इस बार का जो चुनाव है विकास के मुद्दे पर होगा, नरेंद्र मोदी के राष्ट्रवाद पर होगा और जिस तरह से कांग्रेस आरोप लगा रही है उन आरोपों में कोई भी सच्चाई नहीं है। यहाँ तक कि कांग्रेस के कई लोग लगातार भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं और इस बात का उन्होंने दावा किया है कि इस बार का रिजल्ट हर बार के रिजल्ट से बेहतर होने वाला है। दानिश खान, ABP लाइव, नैनीताल।